अगर देश के किसानों की हालत नहीं स्थरी तो आने वाला कल अंधेरे में खो जाएगा ये मब देखना कि अत्याचारी कौन है याद रखना जिन्दा कौमें पांस साल तक कभी इंतजार नहीं करते विरोध प्रदर्शन हमारा हक है ये वरोध फ्रदर हमारे संबेदाने कदिकार है और देख लीजे कि सब कुछ शान्ती पूर्ट तरीके से हो रहा है दायर साहाब कसम से कह रहे है एक नंबर का बल दर्जे का गजब का पहलवान है उम्मुलायमवाई एक पिछा के चाटले साली के अरबंद करो उसका गुन गाई जेजे गार हो रही है दोडों की माला पहनाए जारी है तुम्मुलायम को लग रहे ना बिलकुल पहलवान के लगाए बस एक मौकल की तलाश में हूँ न अतुराम जी दुनिया को बता देंगे कि सरकार कैसे और किस के लिए चलाई जाती है आज के बाद दंगल नहीं राजनीती की कुष्टी होगी ताजा तूफान है, सही दिशा मिल गई तो बड़े-बड़े खेमे को अखाड़ भेकेगा एक बात याद रखना शेफ नाने अखाड़ा बदला है दंगल नहीं छोड़ा इमर्जनसी की सारी तैयारिया हो चुकी है राजनीते में दाउपेश जरूरी-जरूर होती है लेकिन सम्विधां के संखिलवार करने का किसी को कोई अधिखाद नहीं है यह चोटे बड़े जित्ते भी ओपोजिशन लीडर्स है ना, जस्ट पुट थें बहाइन बार्स अस सून अस पॉस्मल जिंगार यह शोरू में बदल सकती है पुचादो सबको पार्टी बनाना और पार्टी चलाना बहुत मुश्किल है हम महाभारत के अर्जुन है और होसली का दूसरा नम मुलायम सिंह यादो उत्तर प्रदेश हाथ से निकल गया अकराओ है तो वह है उसूलों की हक की जिन्दा को में पाक सामसा के इंदिजार कभी नहीं करती मेरे दिल कहता है के यह मुलायम आने वाले समय में मुलायम नहीं रहेगा लोग निता जी के नाम सो जानेंगे इसे जिन्दाव मुलायम नहीं करती दार